नमस्कार समचार गुंदे खेंड में आपका स्वावत है मैं भूजोली आईए रज़र डालते हैं जहासी की खास्त पब्रोब डॉक्टर भीम राव अंबिटकर की जैनती पर सामा जीक समरसता गोश्टी में जहासी पहुँची केंद्री मंत्री साद्भी निरंजट ज्योती ने पश्चिम बंगाल की सीम ममता बनर जी और प्रियंका गांधी पर सीधा हमला बोला उन्होंने का कि भाजपा जीती है तो समविधान खत्रे में पढ़ जाता है लेकिन पश्चिम बंगाल में समविधान खत्रे में नहीं है जहां रोज हत्याएं हो रही है बेहन बेटियों की इज़त लूटी जा रही है ममता चुप चाब बैठी है और उनके गुंडे हावी हो रहे हैं मैं कहती हूँ कि ममता को अपना नाम बदल कर कुरूड़ता कर लेना चाहिए क्यों कि ममता का मतलब अपना पन होता है मा ममता का रूप होती है लेकिन वहां कोई नहीं बोल。 है सादवी ने कहा कि राजस्थाल में जिस तरह से जुलूस के अंदर पत्रा हुआ प्रियंका गांदी ने मूँ पर ताला डाल लिया देश खत्रे में नहीं पड़ा अगर उत्तर प्रदेश में घटना हो जाती तो देश खत्रे में बढ़ जाता चुनाओ हारी तो खत्रे में पड़ गया पहले तो भी उसी मशीन से जीतते रहे मुसलिम समाज का राजनेतिक पार्टियों ने शोशर किया सादवी ने कहा कि कॉंग्रेस से लेकर सभी पार्टियों ने वोट बैंक का माध्यां बनाकर मुसलिम समाज का शोशर किया है बीजी पी आ जाएगी तो मुसलिम खत्रे में पढ़ जाएगा, मैं पूछना चाहती हूँ कि यही वो प्रदेश है, जहां सपा सरकार में दंगे होते थे, दंगे होते हैं तो अकेला हिंदू नहीं मरता, मुस्लिम भी मारा जाता है, जब से प्रदेश में योगी आदितनात सियम बने, कोई दंगा नहीं हो रहा है, बाजापा ने सबका भला किया है, बाजापा सरकार में कोई खत्रे में नहीं है, इनकी राजनितिक मानसिक्ता खत्रे में है, जसी इस्तिती रही तो जिस तरह से कांग्रेस खत्म हुई है, वैसे ही सपा खत्म हो जाएगी, जहासे से मन arbitrary की साथ ब्रजिश परिहार कि ए और एक बात और कह सकती हूं वह उस समय था वह चाहते तो धर्मान्ति तो हो सकते थे लेकिन उन्होंने अपने आपको हिंदुस्तान के रूप में रूप में बचा करके बुद्ध्धर्म सुईकार करके जो हमारे भगवान बुद्ध अहिंसा के पुजारी थे उसको ले करके चले और आज कंतिन पंती पर वैठा हुए विक्ति और मैं तो कह सकती हूं कि दोनों महापुर्सों की विचार धारा के आदार पर आज सरकार काम कर रही है मैं आज डाक्टर भीम राम बेटकर जीके चर्णों में अपने कारकरताओं के बीच में आई थी और आपके बीच में आकर मुझे खुशी भी हुई है मैं पुना भगवान बुद्धिक के बगवान महावीर के चर्णों में भी शुर्टा सुनमात्वित करती हूं जिन्होंने अमें एक अध्यात बाद दिया जिन्होंने समाज को जगाने का काम किया उनका भी आज परवुस्व मनाया जा रहा है तो मिया बहुत ध्यां्ड करते में पड़ जाता है नहीं जाहां रोज नहीं हो रही है वह कोई नहीं बोला ना मुलाएं बेले ना सपा बोले ना कोंग्रेस बोले और राजस्तान में जिस तरह से जुलूस के अंदर महां पथरा तब अब जाता है तुनाव हारे खत्रे में पड़ गया अरे तुम भी तो उसी मसीन से जीते रहे वह वही मसीन है तो नहीं जानती हो अपने मन को हम नहीं जान पाते कि मेरा दूसरे च्छल में मन क्या बोलेगा यह तो उनका भी से मेरा भी से नहीं भी देखिती मुसलमानों के सबसे आदा हमाईती अकले जादा पार्टी मानी जाती थी आज उनके विदायक इस्टीपा दे रहे हैं कि सबसे बड़े विरोधी म मुसलमानों का क्लिश आदम है क्या जितनी वी राजनितिक पार्टीयां हैं कॉंग्रेस से ले करके देशने उन्हों ने उस समाज का सोशन किया ओट करके भारती जंता पार्टी आ जाएगी तो मुसल्मान खत्रे में पढ़ जाएगा आज मैं पूछना चाहेती है 2014 से 2017 में प्रदेश से कौन सा मुसल्मान खत्रे में यही प्रदेश जहां दंगे होते थे सपासरकार में दंगा होता है तो हिंदु की में बहुत शाति मुसल्मान भी मारा जाता कोई धंगा नहीं हो रहा कोई司द नहीं हो रहा है और यदी भाई वीद करके इबाचपा आ जाएगी तो मुसलमान खत्रे में हो जाएगा कोई खत्रे में नहीं है हाँ इनकी राजनेति के मान सिक्ता खत्रे में जरूर है और यह स्तिती रही तो जिस तरह से कांग्रेस खतम हुई है उसे सपा भी कता था जाए अब दंगा होता है तो कौ तो हिंदू और मुसल्मान दोनों मारे जा रहे हैं क्या उस सरकार पर कोई नहीं बोलेगा नहीं बोलेगे भाई क्योंकि वहाँ खत्रे में नहीं देश और मैं तो कहती हूँ ममता तुम अपना नाम बदल लो भाई ममता का मतलब होता है ममता की रूप होती है एक बार बच्चा भी शरीर में गंदिगी कर देता है ना मा उसको भी साप करके उसको उतनी प्यार से रखती है लेकिन ममता का नाम तो पूरत पूरता होना चाहिए कि जहाँ जिस तरह से वहाँ बहुन बैटियों कि घर जलाए तो मुझे लग रहा कि ममता ममता नहीं है अब और कुछ नाम रख दीजिए तच्छा रहे ठीक दीवी एक सवाल था हमारा आप से उत्यप्रदेश सरकार द्वारा पुरुस्क्रेट वरिस्ट नेत्र विशेशग वफीको सर्जन डॉक्टर रमेश चंद्रा जहाजी ही नहीं बलकी बुंदेल खन के ख्याती प्राप डॉक्टर रमेश चंद्रा द्वारा नेत्र संबंदी समस्त बीमारियों का आधुरिक मशीनों द्वारा परिशर वा उप्चार जिसमें मोतिया बिंद का फेकोडिदी द्वारा उप्रेशन, ग्लुकोमा वा काला पानी का उप्रेशन वा इलाज रिटिना की जाच, बलक बंदी की सरजरी चश्मे की कंप्यूटर द्वारा जाच इत्यादी सभी सोविधाय उप्लब्द रहेंगी इतना ही नहीं प्रतेक मह की 20 तारी को सुबा 9 बजे से 1 बजे तक निशुल को नेत्र परिश्र श्विर का आयूजल किया जाएगा जिसमें मोतिया बिंद रोगनियों के ओप्रेशन पर विशेश छूट का प्रापधान भी है चंद्रा नेत्रा ले मिनर्वा चौरहा जैदुर्गा मेडिकल स्टोर जहांसी ओल इंडिया में लोडिंग अनलोडिंग की समसे सोविधायों पलब्द है मिश्रा रोट लाइन संपर्क करे 9336-184688-76170-41558 राजुपाल एवं मापीतामरा मेरेज गर्डन शादी पार्टी एवं अन्शुख अवसर के लिए संपर्क करे मोबाइल नंबर है 9415055525 8090155855 7355231447 पार्किंग के लिए विशेश सुविधायों पलब्द है शिपुरी रूर, टोट बलाज़ा, रक्सा, जिलाजहासी, उत्रप्रदेश प्रॉफ राइटर सन्जे कुमार मिष्ण उर्फ संजु मिष्णा